तो आज की वीडियो के अंदर आप देख सकते हो कि मेरे पास एंड्रॉयड फ़ोन की एक पुरानी battery है और इस टाइप की जो battery होती है ना, इनके अंदर इस टाइप की बेल्ट निकली होती है। ये देखिए, ये जो आजकल के जितने भी एंड्रॉयड फ़ोन आप देखोगे उनके अंदर सभी के अंदर ऐसी battery मिलेगी आपको और उनके अंदर ऐसे बेल्ट वाला सिस्टम होगा। तो इसकी जो बेल्ट है ये देखिए यहाँ से ये हमारी कट के अलग हो चुकी है। तो ऐसे में ना मेरे पास काफ़ी दिन से काफ़ी सारे लोग कमेंट करके पूछ रहे थे मुझसे कि सर हमारे पास पुराने एंड्रॉयड फ़ोन की battery पड़ी हुई है लेकिन उसके अंदर प्लस माइनस का हमें पॉइंट ही नहीं दिखाई दे रहा, तो हम उस battery को कैसे यूज करें, कैसे चार्ज करें और उन battery को यूज करके हम कौन कौन सी लाइट या कौन कौन सी मोटर वगैरह को यूज कर सकते हैं, इसको भी लेके काफ़ी सारे लोगों ने क्वेश्चन किया है। तो आज की वीडियो के अंदर मैं आपको वही चीज़ बताने वाला हूं कि अगर आपके पास भी इस टाइप की कोई भी एंड्रॉयड फ़ोन की पुरानी battery है और आप उसे यूज़ करना चाहते हो तो किस तरीके से आप उसे यूज कर सकते हो। तो वीडियो को आगे स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तभी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करें, अदरवाइज वीडियो को डिसलाइक करें। तो चलिए फ्रेंड, ज़्यादा समय न गवाते हुए वीडियो कंटिन्यू स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए अब हमें क्या करना है, जैसे कि हमारी इस battery की बेल्ट हमारी यहाँ से कट गई है और अगर आपके पास battery ऐसी है जिसके अंदर बेल्ट है तो यहाँ से भी आप प्लस माइनस को देख सकते हो, लेकिन इसके अंदर बिल्कुल बारीक कनेक्शन होते हैं तो यहाँ से मल्टीमीटर से आप इजीली चेक कर सकते हो। किसी वीडियो के अंदर वो भी बता दूंगा। फिलहाल मैं आज की वीडियो के अंदर वो बताऊंगा कि अगर आपके पास इस टाइप की battery है और इसका बेल्ट का कनेक्शन आपका कट गया है तो किस तरीके से यहाँ से प्लस माइनस के कनेक्शन आप निकालोगे। तो यहाँ से क्या है कि यहाँ से तो हमारी बेल्ट कट गई है तो हमें सिंपली इसको ऊपर से खोलना होता है। देखिए कुछ battery के अंदर तो ऐसे पूरा पैक होता है, जैसे कि इसके अंदर पैक है, लेकिन यहाँ पे हल्का हल्का आप निशान देख रहे हो, यहाँ से आपको कट करके निकालना पड़ेगा। और कुछ battery के अंदर ऐसे ही खुला होता है, जैसे कि एम आई के अंदर ऐसे खुला हुआ है, तो सिंपली इसके ऊपर ये टेप लगी हुई है तो इसको हमें इस तरीके से हटाना होता है। ये देखिए इस तरीके से हम इसको हटाएंगे, ये हट गया। और ये इसके ऊपर एक प्लास्टिक लगा हुआ था जो कि हमारे इस सर्किट के साथ में जुड़ा हुआ था, तो इसको भी हम साइड में कर देंगे। तो इस तरीके से मैंने हटा दिया। तो इसको हम इस तरीके से ऊपर की तरफ करेंगे तो ये देखिए इस battery के अंदर इतना बड़ा हमारा charging सर्किट लगा हुआ है। तो इसको एक बार आप ध्यान से देखिए तो यहाँ पे देखिए छोटी छोटी हमारी आई सी और कुछ रेजिस्टेंस वगैरह लगे हुए हैं। तो ऐसे में यहाँ पे तो आपको पॉइंट नहीं मिलेगा कि डायरेक्ट आप इस सर्किट के थ्रू इस battery को चार्ज करो। तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, अगर आपको वैसे ही इस battery को चार्ज करके यूज करना है तो यहाँ पे ये जो हमारी battery के अंदर से पॉइंट आ रहे हैं ना, एक ये पॉइंट और एक ये पॉइंट, यहाँ पे आप डायरेक्ट प्लस माइनस को चेक करके यहाँ पे वायर को जोड़ सकते हो। तो यहाँ पे अब हमें ये दो पॉइंट दिखाई देने लगे, battery के अंदर से आ रहे हैं ये। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, सिंपली वोल्टेज को चेक करेंगे। ये देखिए यहाँ पे ये मेरा मल्टीमीटर है और मल्टीमीटर को डी सी बीस वोल्टेज पे मैंने सेट किया हुआ है पहले से ही। अब यहाँ पे हम वोल्टेज को चेक करेंगे, अगर हमारी battery चार्ज होगी तो यहाँ पे वोल्टेज दिखाएगा, अगर चार्ज नहीं होगी तो यहाँ पे वोल्टेज नहीं दिखाएगा। तो ये भी चीज़ हमें देख लेनी है। तो हम इस तरीके से टच करेंगे तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे हमारी कुछ battery चार्ज है, थ्री पॉइंट सिक्स फोर के आसपास वोल्टेज शो कर रहा है। इसका मतलब क्या है कि ये battery बिल्कुल ओके है। और यहाँ पे इसी हिसाब से आपको ये भी पहचान लेना है कि हमारे प्लस वाली पॉइंट कौन सा है, माइनस वाला कौन सा है। जैसे कि ये जो रेड प्रोब है मैंने यहाँ पे रखा है, तो यहाँ पे इस तरीके से आप देख सकते हैं वोल्टेज हमारी थ्री पॉइंट सिक्स आ रही है और आगे कोई भी माइनस का निशान नहीं है। ये देखिए, ये चीज़ भी समझना बहुत ज़रूरी है। और अगर आप प्रोब को उल्टा करके चेक करोगे तब भी यहाँ पे वोल्टेज आपको उतनी ही शो करेगा, लेकिन यहाँ पे उल्टी प्रोब शो लगाओगे तो आपको यहाँ पे माइनस का निशान मिलेगा। ये देखिए, ये चीज़ भी समझना बहुत ज़रूरी है, कहीं आप उल्टा मत कर दो, सोचो कि वोल्टेज तो मिल ही रही है बस यहाँ पे लगा दें। तो ये चीज़ आपको समझ लेनी है। यहाँ पे इस तरीके से जब आप करोगे तो वोल्टेज के आगे आपको कोई भी माइनस का निशान नहीं मिलना चाहिए, तभी आप समझ जाओ कि आपका जो प्रोब है सही जगह पे लगा हुआ है। तो यहाँ पे ये हमारा प्लस माइनस इस तरीके से हमें पता चल गया है। तो यहाँ पे अब हम क्या करेंगे, इस वाले पॉइंट पे और इस वाले पॉइंट पे प्लस माइनस की वायर को जोड़ देंगे। तो यहाँ पे देखिए कौन सी वायर आप जोड़ सकते हो। ये देखिए मेरे पास ये क्लिप वाली वायर है, ये भी आप यूज कर सकते हो, या आपके पास कोई सिंपल वायर है तो वो भी आप यूज कर सकते हो। तो मैं सिंपली ये क्लिप वाली वायर को यहाँ पे जोड़ के आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने battery के पॉइंट पे वायर को इस तरीके से जोड़ लिया है। अब ये आपकी मर्जी है, आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से वायर को जोड़ सकते हो। जैसे कि मैंने यहाँ पे ये क्लिप वाली वायर जोड़ी है। अगर आप चाहते हो कि इस battery को हमें चार्ज करना है तो आप ये वाला कनेक्टर भी जोड़ सकते हो, इसके प्लस माइनस को देख के यहाँ पे इस कनेक्टर को भी जोड़ सकते हो। और उसके बाद आप अपने किसी भी मोबाइल चार्जर से इसे चार्ज भी कर सकते हो। इस तरीके से आपको चार्ज करना है सिंपली, तो आपकी battery भी चार्ज हो जाएगी और यहाँ से आप इसे किसी डिवाइस के अंदर लगा के उसे अपना यूज भी कर सकते हो। तो ये तो आपकी अपनी चॉइस के ऊपर है कि आपको कैसे यूज करना है। अब काफ़ी सारे लोगों ने मुझसे ये पूछा था कि इस battery को हम कौन कौन सी जगह पे यूज कर सकते हैं। तो देखिए मैं आपको बताना चाहूँगा कि जिस भी डिवाइस के अंदर आपको ये सेल वाली battery लगी मिले या फिर इस टाइप की फोर वोल्टेज की battery लगी मिले, तो आप उस battery की जगह पे इस वाली battery को बड़े ही आराम से यूज कर सकते हो। आपको कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। तो इसके अंदर तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। अब यहाँ पे बात करते हैं कि भाई इस battery को हम चार्ज कैसे करें। तो इसको चार्ज करने के लिए देखिए मार्केट में पाँच से दस रुपए के अंदर ये आपको कनेक्टर मिल जाएगा। तो इस कनेक्टर को आप लगा सकते हो। इसके अंदर भी हमारी प्लस माइनस वाली वायर होती है, तो जैसे इसके अंदर मैंने प्लस माइनस की वायर जोड़ी है वैसे आप जोड़ के और इस कनेक्टर से आप अपनी battery को चार्ज कर सकते हो। यहाँ पे सिंपली आपको मोबाइल का चार्जर लगाना है। और यहाँ पे एक चीज़ और मैं आपको बता दूं कि ये जो हमारी battery है ये हमारी चार हज़ार एम एच की battery है, तो इसको लगभग आप दो से ढाई घंटे तक ही चार्ज करें। ऐसा नहीं है कि आपने रात भर लगा के इसको छोड़ दिया और फिर battery आपकी फूल गई, तो ये चीज़ आपको नहीं करनी। एक लिमिट के हिसाब से ही आपको इसको चार्ज करना है। दो से ढाई या ढाई से तीन घंटे भी हो जाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन उससे ज़्यादा देर तक आपको इसे चार्ज नहीं करना, नहीं तो ये battery जल्दी हमारी फूल के ख़राब हो जाएगी। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रख लेनी है। अब बात कर लेते हैं कि इस battery के साथ में हम कौन कौन सी लाइटें यूज कर सकते हैं, तो वो भी मैं आपको दिखा दूं।
तो मार्केट में इस टाइप की जितनी भी लाइटें मिलती हैं, जैसे कि ये हमारे पास round S M D light है, ये राउंड कोब लाइट है, या फिर इस टाइप की जो फट्टी वाली लाइटें हैं, इन सभी लाइटों को आप बड़े ही आराम से इस टाइप की battery के साथ यूज कर सकते हो। तो आपको कोई भी दिक्कत यहाँ पे नहीं होने वाली। तो इस तरीके से मैंने आपको बता दिया है कि भाई आपके पास जो भी पुरानी battery हो उसे आप फेंका ना करो। अगर उसके अंदर हल्का फुल्का दम है तो ऐसे छोटी मोटी इमरजेंसी लाइट वगैरह के अंदर आप बड़े आराम से यूज कर सकते हो। जो आजकल के ब्लूटूथ स्पीकर वगैरह आ रहे हैं उसके अंदर भी आप इस battery को यूज कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूं कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी, और वीडियो पसंद आई हो भाई तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें, और चैनल पे नए हो भाई तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए फ्रेंड, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।